हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारे देश के प्रती हमारी क्या डियूटीज है फंडमेंटल डियूटीज चो कॉंस्टिटूशन के पार्ट फोरे आर्टिकल फिप्टी वान में उल्लेख है देश के हर नागरिक को इन डियूटीज का पालन करना चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं पॉइंट A, इंडिया के हर सिटीजन को कॉंस्टिटूशन के दाइरे में रहना चाहिए और Constitution के Ideals और Institutions की Respect करनी चाहिए और साथ ही National Flag और National Anthem का भी Respect करना चाहिए Point B, हमें उन उच आदर्शों को Cherish और Follow करना चाहिए जिन आदर्शों ने हमारे सतंत्रता के लिए राष्ट्रे आंदलन को प्रेरित किया था Point C में उल्लेख है हमें हमारे Sovereignty, Unity और Integrity को Protect करना चाहिए वही Point D में उल्लेख है हमें देश की रक्षा करनी चाहिए और अहवान करने पर राष्ट्र की सेवा भी करनी चाहिए Point E में उल्लेख है कि भारत में सभी लोगों को Harmony और Spirit of Common Brotherhood की भावना का निर्मान करना चाहिए जो धर्म, भासा और प्रदेश या वर्ग, आधारित सभी प्रकार के भेदभाव से परे हैं और ऐसी प्रथाओं का हमें विरोध करना चाहिए जो इस्तरियों के सम्मान के विरोध है Point F में उल्लेख है कि हमें हमारी Rich Heritage और Composite Culture को Preserve करना चाहिए और शाथ ही उसे Value भी उतनी ही देनी चाहिए Point G में उल्लेख है कि हमें हमारी Natural Environment जैसे की Forest, Lakes, Rivers, Wildlife को Protect करना चाहिए और इन्हें Improve भी करनी चाहिए और जितने भी Living Creatures हैं उनके प्रतियक Compassion का भावना रखना चाहिए Point H में उल्लेख है दोस्तों कि वेज्ञानिक द्रिष्टिकों से मानववाद और ग्यानारजन तथा सुधार की भावना का विकास करना चाहिए अगर देखा जाए तो Point I में उल्लेख है कि हमें Public Property को सुरक्षित रखना और हिंसा से दूर रहना चाहिए अगर मैं Point J की बात करूँ तो यहां उल्लेख है कि हमें Excellence के तरफ आगे बढ़ना चाहिए हमें Excellence के लिए Stripe करना चाहिए हर एक Sphere में Individual हो या Collective Activity हो ताकि देश अपनी Level को आगे बढ़ा सके अंतिम Point, Point K काफी जरूरी है क्यूंकि इसमें उल्लेख है कि 6 से 14 वर्ष तक की आयू के बीच के अपने बच्चों को सिक्षा का अवसर उपलप्त कराना हर Parents की Fundamental Duty है ये जो लास्ट वाला Point था जिसमें बच्चों की सिक्षा की बात कही गई है ये 86 समविधान शंक्षोधन अधिनियम 2002 द्वारा जोड़ा गया था तो एही हैं हमारी Fundamental Duties कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के बाद हम इनके प्रती रूची दिखाए और इन में से कितने आपको पहले से मालूम थे नीचे कमेंट कीजिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करिएगा और अगर चैनल के साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा शुक्रिया